ओम शांति। आज 15 फरवरी 2022 हम सुन रहे हैं प्रातः साकार हिंदी मुरली आज का महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा समझाते हैं, मीठे बच्चे, आत्मा रूपी दीपक में योग रूपी घृत डालो तो आत्मा शक्तिशाली हो जाएगी। ये योगी जीवन बनाने के लिए, योगी आत्माओं के लिए बहुत बहुत एक शक्तिशाली बात है। ये करे बिना हम योगी जीवन तो बचा नहीं रख पाते हैं। हमें योगी जीवन को आगे बढ़ाना है। आज का प्रश्न है, आत्मा रूपी बैटरी में पावर भरने का आधार क्या है? उत्तर, आत्मा रूपी बैटरी में पावर भरने के लिए बुद्धि का बल चाहिए। जब बुद्धि योग बल से सर्वशक्तिमान बाप को याद करेंगे तो बैटरी भरेगी। जब तक बैटरी में पावर नहीं, तब तक ज्ञान की धारणा भी नहीं हो सकती। आत्मा में कंप्लीट रश्मि आने में टाइम लगता है। याद करते करते फुल रोशनी आ जाती है। ये भी बाबा का ये बहुत बहुत एक शक्तिशाली बात है। जैसे हमारा आत्मा जैसे पावरफुल बनते जाएंगे, ऐसे ही पावरफुल जीवन भी हमारा हो जाएगा। बैटरी को हमें बहुत बहुत चार्ज रखना चाहिए। आज का गीत है, रात के राही थक मत जाना, सुबह का मंजिल दूर नहीं। ओम शांति। बच्चों ने गीत का अर्थ तो सुना कि तुम बच्चे अब दिन में जाने के लिए पुरुषार्थ कर रहे हो। दिन क्या है? सतयुग। ये सतयुग में जाने के लिए अब संगम युग में अभी बाबा का ये शक्तिशाली शिक्षा हमें प्राप्त हो रहा है। नई दुनिया में तो रोशनी ही रोशनी होगा, सुख होगा, शांति होगा और सारी वैरायटी संपदा हमारी सामने होंगी। पुरानी दुनिया में तो अंधियारी अंधारा है, लड़ाई झगड़ा मारा मारी बहुत कुछ अब नित्य संगी हो गया है। यह है ब्रह्मा की घोर अंधकार रात, जब बाबा आकर के ये उजाला करते हैं, आत्मा को पहले शिक्षा देते हैं, आत्मा में शक्ति भरते हैं। तुम अभी दिन में जा रहे हो ना, तो बाप बच्चों को कहते हैं यह बुद्धि का योग लगाते लगाते थक नहीं जाना। ये भी एक प्रोसेस है, ये भी धैर्य हमें तो धैर्य रख करके हमें ये योग का शक्ति बढ़ाते जाना, इसमें हमें थक नहीं जाना। थक जाएंगे तो बर्बाद हो जाएंगे। जितना तुम योग लगाते हो उतना सोजरा होता है।
ये आत्मा का बल बढ़ता है और तुम्हारा जीवन में कोई भी संकल्प, कोई भी तुम्हारा ये परिस्थिति तुम्हारा कंट्रोल में आ जाता है। आत्मा रूपी दीपक की ज्योत जो उजाई हुई है वो आती जाती है। ये माया रावण ने आत्मा का ज्योत तो उझा दिया है, बुझा दिया है, तो वो एक बाबा का याद से ही ये शक्ति हमें वापस आ जाएंगे। उस बिजली में तो फट से करंट आ जाता है, स्विच दबाओ तो फट से ये लाइट बल्ब जलेगा और घर रोशनी ही रोशनी हो जाएंगे। परंतु आत्मा में कंप्लीट रोशनी आने में टाइम लगता है। ये तो ये लॉन्ग प्रोसेस है। लगातार हम तो ये सुबह शाम हम योग करते रहेंगे तो धीरे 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 ये किचरा हट करके, तो माया का ये परछाई हट करके तो आत्मा में उजाला आएगा, अंत तक फूल आ जाएगी, फुल शक्ति आ जाएंगी, बैटरी फुल चार्ज हो जाएंगे। योग लगाते रहना। मटर की बैटरी भी सारा रात भरती रहती ना, दिन में चालू रहता है, सारा रात इसमें स्टॉक होता रहता है। ऐसे ही यह भी आत्मा रूपी मटर है, इसमें अब घृत खत्म हो गया है, तो ये आत्मा का जो तो रोशनी है ना वो टिमटिमाने लगती है, बिल्कुल बुझ नहीं गया है तो टिमटिमाते हैं। इसीलिए तो बाबा समझाते इसको मटर का साथ बाबा ने तुलना किया। इनमें अब घृत खत्म हो गया अथवा पावर कम हो गई है। बाबा को तो पावरफुल सर्वशक्तिमान कहा जाता है ना, बाबा तो स्रोत है, बाबा तो सागर है, बाबा में अथाह शक्ति है। तो इस बैटरी में सिवाय बुद्धि योग के पावर आ नहीं सकता। जैसे ये बैटरी को चार्ज करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी से इलेक्ट्रिसिटी से जोड़ जाता है, तो सारा रात तो पावर जोड़ेंगे तो मटर में शक्ति आ जाएंगे। तो ये आत्मा रूपी मटर में बाबा का साथ हमारा ये कनेक्टिविटी रहेगा तो ये बहुत शक्तिशाली हो जाएगा। सर्वशक्तिमान बाप से ही योग लगाने से सारी बैटरी भरती जाएगी, तो पूरा इंप्रेशन आ जाएंगे, पूरा शक्ति आ जाएंगे। बैटरी भरने के सिवाय नॉलेज भी धारण नहीं हो सकती। बाबा कोई बार बच्चों को कहते हैं तो बच्चे तो ये अब बुद्धि रूपी बर्तन को सोने जैसा बनाओ, तो सोने कैसे बनेगा? तो ये बैटरी चार्ज होगा तो ये भंडारा भी शक्तिशाली होगा। तो ये शक्तिशाली भंडारा होगा तो जितना भी बाबा का ज्ञान देते जाएंगे ये ज्ञान अपना समझ करके वो धारण करेंगे तो जीवन को बहुत शक्तिशाली बनाएंगे। घड़ी घड़ी बाप कहते हैं मुझे याद करो और मेरी जो वर्षा है, संपदा है, मेरा पास अमानत है, वो ले लो। मन मना भव, कितनी सहज बात है ना।
गीता का ये स्पेशल बात है, मन मना भव मद्दाजी भव। मनुष्य तो राम राम का जप करते रहते हैं और चाहते हैं राम राज्य हो जाए, परंतु ऐसे राम राम जपने से राम राज्य थोड़ी ही होगा। ये जपने में कोई पावर नहीं है, ये कनेक्टिविटी आत्मा से परमात्मा का है। ऐसा राम राम तो जन्म जन्मांतर बहुत करते आए हो, गंगा का कंठे पर बैठ करके ये बहुत प्रैक्टिस करते आए हो, बहुत भक्ति करते आए हो, तो यो तो कोई को पता ही नहीं तो राम राज्य किसको कहा जाता। जरूर राम ही राम राज्य बनाएंगे, तो वो राम कौन है? तो उन्हों की बुद्धि में सीता राम वाला राज्य आ, आ जाता है, दशरथ का बेटा, तो उनका ही स्मृति बुद्धि में आ जाता है। तो अब प्रश्न उठता है, अब उस राम राज्य में तो राम को ही आराम नहीं था ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बाबा कहे ये मजाक का कोई बात नहीं है। राम राजा का ही स्त्री चोरी हो गई है तो प्रजा का क्या हाल होगा? जब राजा का ही कोई गारंटी नहीं है तो प्रजा का तो कोई गारंटी हो ही नहीं सकता। तो यहाँ भी देखो, राजाओं की स्त्री को भी थोड़ी ही चोरी होता है, तो ये लोग फिर राम सीता के लिए कह देते हैं। तो इतना बड़ा राम रावण का युद्ध दिखा दिया है, यह बड़ी समझने की बात है। वास्तव में राम तो परम पिता परमात्मा को कहा जाता है, सर्व आत्माओं का वो राम है। जब हम आत्मा रूपी सीता है, तो अगर हम सीता है तो हमारा तो ये पति तो हमारा ये राम है, शिव बाबा है। गाते भी है ना, तो मात पिता हम बालक तेरे, अब तुम्हारी कृपा से सुख धन रे। अब मात पिता कौन सा जिसके लिए हम गीत गाते हैं? तो एक तो है लौकिक मात पिता जो सबका ही घर घर में रहता है, उनको तो ये महिमा नहीं करेंगे। तो मात पिता का महिमा तो ऐसा नहीं, जरूर दूसरा कोई परम पिता है, जरूर मात पिता भी होनी चाहिए। तो गायन है पारलौकिक मात पिता का, पारलौकिक मात पिता है, परम पिता है, ये आत्मा का पिता है। तो पूछते हैं तो हु इज क्रिएटर, तो झट कहेंगे गॉडफादर। तो ये सारा संसार का रचयिता कौन है? तो एक तो एक इशारा से बता देंगे ये तो परम शक्ति है, वो तो गॉडफादर है। तो सिद्ध है ना, वो मात पिता है, उसका ही कृपा से हमारा शोक धन रे। तो इस समय ही दो मात पिता होते हैं। इस समय हमारा बहुत समझदारी से जीवन चलाना होता है। ये शरीर का मात पिता एक और आत्मा का मात पिता दूसरा। सतयुग में सिर्फ एक ही मात पिता होता है, वो शरीर का। आत्मा का मात पिता का तो कोई को, किसको भी पता नहीं पड़ेगा, तो परम पिता परमात्मा का बारे में कोई नॉलेज नहीं होगा। लौकिक मात पिता होते भी यहाँ गाते हैं, तुम मात पिता हम बालक तेरे, तुम्हारी कृपा से सुख धन रे। इस समय हम बच्चों को बाप द्वारा सुख धन रे मिल जाता है, अगर बाप को सही रूप से हम पहचान लेते तो। फिर एक माता पिता हो जाता है। तो इस समय अगर वो परमपिता परमात्मा को हम तो शक्तिशाली मान लेते हैं। तो सतयुग में तो ये शक्ति भर करके वो परमधाम में जाकर के बैठ जाता है। तो सतयुग में हमारा तो ये शरीर का ही माता पिता होगा। तो पारलौकिक माता पिता द्वारा सतयुग की प्रारब्ध मिल गई ना, सुख धनेरे मिल गई ना, तो उस माता पिता का ही गायन है, तुम्हारी कृपा से सुख धनेरे। इस समय हमें सुख धनेरे का भंडार दे देता है। तो फिर भी ऐसे बाप को बच्चे याद करना भूल जाते हैं, तो कितना शर्म की बात है ना। तो इतना बड़ा प्राप्ति हमारा होता है, तो ये प्राप्ति देने वाला बाप को हम भूल जाते हैं। तुम बच्चों को तो सबको बाप का परिचय देना है। जो बाबा कहे हमें रूट पॉइंट में जाना है, जो बाप को भूल करके हम इतना अरफान हो गई हैं, तो बाप का परिचय हमें घर घर में देना चाहिए कि बाप आया है, बाप का शिक्षा ले लो, बाबा का आशीर्वाद ले लो। हमेशा शिव बाबा और ब्रह्मा बाबा कहते ना, प्रजापिता का नाम तो वाला है, शिव बाबा ब्रह्मा बाबा, तो लौकिक बाबा तो वो पारलौकिक परमपिता परमात्मा बाबा, तो वो फिर माता पिता कैसे बनते हैं, ये भी पेचीला बात है, ये भी हमें स्पष्ट हमें करके बताना चाहिए, ये बड़ी गुज्झ बात है। कोई भी आते हैं तो पहले पूछो कि परमपिता परमात्मा आपको क्या लगता है, उसका साथ आपका रिलेशंस क्या है, तो प्रजापिता आपका क्या लगता है, जिसको बाप दादा कहते हैं, दोनों का बायोग्राफी हमें जानना चाहिए। परमपिता से हमारा संबंध क्या है, तो प्रजापिता से हमारा संबंध क्या है। तो बाबा कहते बच्चे इस समय सारा दुनिया में रावण राज्य में, रावण राज्य है सिर्फ लंका में नहीं, रावण को जलाते इस भारत में है, लंका हिंदुस्तान में नहीं, ये अलग देश है। तो वो तो बुद्धियों का अलग खंड है। जो बुद्धो आए ना, तो ये लंका में जाकर के उनका धर्म प्रचार किया। तो इस समय सारी दुनिया रावण के बंधन में है, सारी दुनिया में रावण का राज्य हो गया है। तो ये सूक्ष्म बात है, ये समझने में हमें काफ़ी देरी होता है। तो लेकिन अगर हम एक बार समझ लिया करें तो हमारा जीवन बहुत आसान हो जाता है। आधा कल्प है राम राज्य, आधा कल्प है रावण राज्य, आधा कल्प दिन आधा कल्प रात होता है। ये सब बात बुद्धि में रखने की है। जब समय आ गया, इस समय तुम रावण पर विजय पा रहे हो, जो पूरी विजय पाएंगे वही मालिक बनेंगे ना। सतयुग आदि में लक्ष्मी नारायण का राज्य था, उन्होंने यह स्वर्ग की प्रारब्ध कहाँ से और कैसे पाई है, तो ये भी तो इस समझने का है। ये भी हमें अगर बुद्धि योग और शक्तिशाली करे तो ये हमारा बहुत आसान हो जाएगा। सतयुग में मनुष्य बहुत थोड़े होंगे ना, 9 लाख के बराबर होगा।
लेकिन बाबा सूक्ष्म बात हमें समझाते हैं, लाखों की अंदाज होंगे, यमुना के कंठे पर राजधानी होगी। कितना क्लियर बाबा ने तो ये हिस्ट्री, बायोग्राफी और जियोग्राफी हमें समझा दिया। वहाँ कोई विकार नहीं होता बच्चे, कहा भी जाता है संपूर्ण निर्विकारी दुनिया। बच्चे भी योग बल से ही पैदा होगा, वहाँ रोना पीटना कुछ भी नहीं होगा, परंतु पहले यह बातें नहीं निकालनी है। और कोई नया नया जिज्ञासु आते हैं तो पहले इस टॉपिक पर उसको समझाना नहीं। जो जिस टॉपिक पर हमें समझाना है, ये बार बार बाबा हमें इंस्पिरेशन देता है। पहली बात ही ये उठाओ कि निराकार परमपिता परमात्मा तो, और हम आत्माएं भी परलोक से आते हैं, निराकार परलोक से आते हैं, हम आत्मा भी परलोक से आता है। तुम्हारा पारलौकिक परमपिता से क्या संबंध है? ये सबसे मुख्य बात है। ये पॉइंट पर हमें बहुत जोर भरना है। अगर ये बात हमारा समझ में आ गया तो हम तो ये ज्ञान लेने में सक्षम होंगे और बहुत इंटरेस्टेड होंगे। नंबर वन बात तो यह है, पहले यह बाप का संबंध निकालो तो माँ का और वर्षे का संबंध निकलेगा। तो बाबा का परिचय मिलेगा तो बाप को, माता को भी परिचय मिल जाएगा। और माता पिता से हमारा क्या संबंध, क्या संबंध है ये जानने से हमें संपदा का भी, तो संपद हमें क्या मिलने वाला है। आज तो हम फकीर बन गया, तो हमें कैसे तो ये राजा बनना है, महाराजा बनना है, तो इसका भी मार्ग हमें बता दिया जाएगा। तो एक अल्प को भूलने से ही सब कुछ भूल गए हैं, सब कुछ हम वंचित हो गई हैं। तो ये रावण ने पहले पहले अल्प से ही भुलाया है, फिर अल्प की मदद से हम रावण पर जीत पाते हैं। बाबा के देखो, जहाँ से हमें गिरे हैं वहाँ से ही हमें उठ करके खड़ा होना चाहिए। समझाने के पॉइंट तो बहुत अच्छी है, प्रदर्शनी में मुख्य बात अल्प की समझानी है। एक बाप का बात समझा दो, बाप को जानने से तो इस सारा तकदीर ही बदल जाएगा। अल्प के बाद ही बे आता है, तो अल्प को नहीं समझा तो कुछ भी नहीं समझा। कितने भी भल माथा मारो, परम पिता है तो पिता से वर्षा मिलता है, तो बाबा का वर्षा मिला तो वर्षे के हकदार ही बन जाते हैं। तो वो समझ में नहीं आएगा बाबा का परिचय बिना। त्रिमूर्ति पर समझाना कितना सहज है। ऊपर में बाप खड़ा है, नीचे लक्ष्मी नारायण तो वर्षा है, तो यह विष्णु खड़ा है। ब्रह्मा विष्णु शंकर दिखाया है। बाबा कहते मुझे याद करो तो ये वर्षा तुम्हें मिलने वाला है, तो विष्णु का रूप दिखा दिया है। मतलब ये दो हाथ लक्ष्मी का, दो हाथ नारायण का। बच्चे कहते हैं बाबा आप तो निराकार हो, आप कैसे वर्षा देंगे? तो पहले है यह बात कि ज्ञान सागर गीता का भगवान तो बाप है, वो कहते हैं यह ब्रह्मा विष्णु शंकर तो सूक्ष्म वासी हैं, देवताई हैं, वो मेरा रचना है, मैं रचयिता हो। यह ब्रह्मा तो मनुष्य है, जब संपूर्ण बनेंगे तो देवता बनेंगे।
तो यो तपस्या कर फिर देवता बनते हैं। ये ब्रह्मा का डेडिकेशन देखो, ब्रह्मा का त्याग देखो, ब्रह्मा का तपस्या देखो। इन ब्रह्मा कुमार कुमारियों को तो भगवान सिखलाते हैं। इतना ब्रह्मा कुमार कुमारियां इनको पढ़ाते कौन है? ये स्वयं शिव बाबा। तो ब्रह्मा मुख द्वारा समझाते हैं। तो ये भी सूक्ष्म बात बाबा समझाते हैं। चित्र पर अच्छी रीति समझाना है, समझाने बहुत सहज होना चाहिए। ये शिव बाबा, ये वर्षा, शिव बाबा ये वर्षा देते हैं। तो ये शिव तो निराकार है, इसीलिए ब्रह्मा द्वारा देते हैं। ब्रह्मा द्वारा स्वर्ग की स्थापना होती है। जरूर अभी ही राजयोग हम सीखते हैं। इस समय जब हमें तो शूद्र से ब्राह्मण बनाया गया है, गोद का बच्चा बना दिया है, हमें भाग्य परिवर्तन कर दिया है, तो ये बनने के लिए, विष्णु बनने के लिए, विष्णुपुरी में जाने के लिए, तो ये एम ऑब्जेक्ट को प्राप्त करने के लिए, ये शिवपुरी है तो ये विष्णुपुरी है। तो ये दोनों को हमें अलग अलग समझाना है। शिवपुरी है तो ये परमधाम, विष्णुपुरी है सत्ययुग। तो इसमें हमें जाने जाने के लिए ये छोटी छोटी बातों को हमें क्लियर करना चाहिए। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलथे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर वन, अल्फ को याद से रावण माया पर जीत पानी है। सबको अल्फ का परिचय देना है, जो हमें कंपलसरी इस समय हमें तो देना चाहिए, करना चाहिए। बाप जो हमें कहा वो हमें दूसरों के लिए करना चाहिए। नंबर दो, याद की यात्रा में कभी थकना नहीं है। अपने बैटरी को चार्ज करने के लिए सर्वशक्तिमान बाप को याद करना है, और कोई ऑप्शन नहीं। ये ऑप्शन को हमें चुनना है, ये ऑप्शन में हमें तो लगातार प्रैक्टिस करना है। वरदान, एक बाप की याद द्वारा एक स्थिति का अनुभव करने वाले सार स्वरूप भव। एक बाप की याद द्वारा एक स्थिति का अनुभव करने वाले सार स्वरूप भव। इसका अर्थ है एक स्थिति में रहने की सहज विधि है एक ही याद, एक बाबा दूसरा ना कोई, एक बाबा दूसरा ना कोई। ये हमें पाठ पक्का करना है। जैसे बीज में सब कुछ समाया होता है ना, वैसे बाप भी बीज है, तो जिसमें सर्व संबंधों का, सर्व प्राप्तियों का सार समाया हुआ है। बाबा है तो सब कुछ है, जीवन है तो जान है तो जहान है, तो बाबा है तो सब कुछ है। एक बाप को याद करना अर्थात सार स्वरूप बनना। तो एक बाप दूसरा ना कोई, एक यो एक ही याद एक स्थिति बनाती है। जो एक सुखदाता बाप की याद में रहते हैं उनके पास दुख की लहर कभी आ नहीं सकता। उन्हें तो सपनों भी, उन्हें सपनों भी सुख के, खुशी के, सेवा के और मिलन मनाने के आते हैं। इतना सारी प्राप्ति हमारा होता है। तो हमें सार स्वरूप आत्मा बनाने का वरदान बाबा देते हैं। सार स्वरूप बनो।
तो आज का स्लोगन है, श्रेष्ठ आत्माओं का दीपक जगाने वाली ही सच्चे कुल दीपक है। बाबा चाहते हैं हम सभी श्रेष्ठ आत्माएं सच्चे दीपक बन जाए, तो हमें बाबा का ये कुल दीपक बन करके ये सच्चे कुल का मान हम रखें, बाबा का लाज रखें। तो ये हमारा पास ये मौका है, ये हमें करना है, तो जो बाबा ने हमें ड्यूटी दिया है। आज का मातेश्वरी का अनमोल महावाक्य को हम सुनेंगे। मातेश्वरी अपना जीवन का अनुभव सुनाया है। परमात्मा द्वारा फर्स्ट लॉटरी क्यों ना विन करे। जब परमात्मा आकर के हमें फर्स्ट डिवीजन का लॉटरी देता है तो वो हमें विन करना चाहिए। तो मामा अपना अनुभव सुनाती हैं, देखो बहुत मनुष्य ऐसे समझते हैं, थोड़ा सा भी पुरुषार्थ करने से हम भी वैकुंठ में तो आ जाएंगे, आ जाएंगे ना, ये गारंटी बाबा करते हैं। परंतु उन्हों यह सोचना चाहिए कि परमात्मा बाप आया है तो कंप्लीट वर्षा लेने के लिए तो स्टूडेंट का काम है संपूर्ण पुरुषार्थ कर स्कॉलरशिप लेना, तो कम नहीं लेना, कम में हमें संतुष्ट नहीं हो जाना। तो पहले नंबर लॉटरी क्यों ना हम विन करें। यह मम्मा का बहुत बड़ा, हम बच्चों प्रति एक बहुत बड़ा आशीर्वचन है। तो वो है विजय माला में पिरोए जाना। हम्म, आठ का, एक सौ आठ का, सोलह हजार का जो विजय माला है, बाकी दो लड्डू पकड़ करके बैठे हैं, यहाँ का भी हाथ का सुख लो और वहाँ वैकुंठ में कुछ ना कुछ सुख ले लेंगे। तो ऐसे विचारवान को मध्यम और कनिष्ठ पुरुषार्थी कहेंगे ना। तो इस संसार में हम अभी त्याग नहीं करेंगे तो वह हमें सुख नहीं मिलेगा। यह मम्मा का अनुभव है। तो सर्वोत्तम पुरुषार्थी हमें बनना चाहिए। जब बाप देने में आनाकानी नहीं करता तो लेने वाले क्यों हम तो कतराते, तो जो हमें नहीं करना चाहिए। तब गुरु नानक ने कहा जाएंगे। तो बाप दादा का अति स्नेह सभी बच्चों से है, ऐसे नहीं कि निमित्त हो, निमित्त हुआ बच्चों से ज्यादा प्यार है दूसरों से नहीं, नहीं नहीं, ये भी प्यार का कारण ही तो डायरेक्शन बाबा देते हैं, सबको एक नजर से बाबा देखते हैं। तो प्यार नहीं होता तो कहते जैसे चल रहे हैं चलते रहे। तो जब इतनी हिम्मत रखी है और ब्राह्मण जीवन में चल रहे हो, उड़ रहे हो, तो छोटी सी कमजोरी भी क्यों रह जाए। तो यह है प्यार। तो प्यार वालों का कमी कभी नहीं देखी जाती है। तो यह है प्यार की निशानी। जिसके दिल का सच्चा प्यार होता है उसकी कमी को हमेशा अपनी कमी समझती है। अच्छा, कोई भी कार्य करो तो कभी भी कोई हलचल के वातावरण के प्रभाव में नहीं आओ। अपना प्रभाव डालो तो वो आपके प्रभाव में आ जाएंगे और दिल से यही निकलेगा कि सफलता हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। हिम्मत का बहुत महत्व है, तो कभी किसी बात में घबराओ नहीं। हजार भुजाओं वाले आप भी हो ना, तो बाप की हजार भुजाएं तो आपकी भी तो हुई ना, तो ये आपका जन्म सिद्ध अधिकार हुई ना। तो अच्छा, चारों ओर के सदा परखने की शक्ति की विशेष आत्माओं को सदा हर कर्म और संबंध में श्रेष्ठ सफलता प्राप्त करने वाली सफलता मूर्त आत्माओं को सदा हिम्मत और शुभ भावना और शुभकामना द्वारा परिवर्तन करने वाली शक्तिशाली आत्माओं को सदा वाह मेरे श्रेष्ठ कर्म के खुशी के गीत गाने वाले बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। ऐसे ही हम सब आत्माओं को बाबा ने ये परखने की शक्ति का विशेष शक्ति बाबा हमें समझदार बनाने वाले बाप दादाओं को भी याद प्यार, गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। आज का वरदान है शांति की शक्ति से संस्कार मिलन द्वारा सर्व कार्य सफल करने वाले सदा निर्विघ्न भव। ये बाबा ने जो हमें भरपूर शक्ति दिया है तो उसको हमें काम में लगाना, तो ये संस्कार मिलन का काम हमें करना। इसका व्याख्या है सदा निर्विघ्न वही रह सकता है जो सी फादर फॉलो फादर करता है। सी सिस्टर सी ब्रदर करने से ही हलचल होती है संसार में। इसीलिए आप बाप को फॉलो करते हुए बाप समान संस्कार बनाओ तो संस्कार मिलन की राश करते हुए सदा निर्विघ्न रहेंगे। शांति की शक्ति से अथवा शांत रहने से कितना भी बड़ा विघ्न सहज समाप्त हो जाता है और सर्व कार्य सतो संपन्न हो जाता है। आज का स्लोगन है त्रिकालदर्शी वो है जो किसी भी बात को एक काल की दृष्टि से नहीं देखते, हर बात में कल्याण समझते हैं। तो आज का समान है मैं निर्विघ्न आत्मा हूँ। अच्छा, ओम शांति।